सलमान खान के साथ काम करने का सपना हर टॉप हीरो से लेकर टॉप अक्टॉसस का होता है अब इसी फेरिस्ट में दिपका पादुकोन का नाम भी शामिल हो चुका है जी हाँ कबीर खान के अगली फिल्म में आप सलमान खान और दिपका पादुकोन को एक साथ एक ही स्क्रीन शेयर करते देखेंगे सलमान खान के लिए ये तीसरा मौका है जब कबीर खान के साथ वो फिल्म करने वाले हैं सूतरों के मताबिक ये खबर आ रही है कि सलमान ने कबीर खान के साथ अपनी तीसरी फिल्म साइन की है और इस फिल्म में कोई और नहीं बलकि दिपका पादुकोन को उनके ओपोजिट कंफर्म किया गया है दिपका फिल्हाल अपनी हॉलिवूद डेबियो फिल्म ट्रिपल एक्स दे रिटर्न अफ एक्जांडर केज की शूटिंग में व्यास्थ है ये फिल्म वो विन डीजल के साथ कर रही है जो 2017 में रिलीज होगी वैसे फिल्हाल दिपका ने बाजीराउ मस्तानी के बाद बॉलिवूद में कोई फिल्म साइन नहीं की है वहीं दूसरी तरफ सल्मान ने भी सुल्तान के बाद अभी तक किसी फिल्म की स्क्रिप्ट नहीं पड़ी और ना ही किसी फिल्म को साइन किया है खेर अभी वीडियो को लाइक करें, शेर करें और अभी चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी न्यूज देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ बाई बाई